Hello everyone, welcome to Better Minds. मेरा नाम है शुभम और आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एमसीक्यू सीरीज़ का लाइफ प्रोसेस चैप्टर का topic number 13 Lymphatic System. अब देखो, इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ा था, जहां पे हमने देखा था कि पूरा का पूरा जो ब्लड सर्कुलेटरी जो सिस्टम है हमारा वो किस तरीके से पूरा वर्क करता है, उसमें कितनी कितनी क्या क्या चीज़ें होती हैं, पूरे के पूरे उसके ऊपर जो एमसीक्यूज थे वो हमने कवर किए थे। हाँ, वो अलग बात है कि दो वीडियोज़ लग गई थी पूरा कवर करने में, ठीक है, बट पूरा मतलब इतना डिटेल इतना काफ़ी ज़्यादा हमने किया था कि ऑलमोस्ट हमको दो वीडियोज़ लग गई थी उसको पूरा का पूरा कवर करने में। अब देखो होता क्या है कि जो जैसे हमारा एक सर्कुलेटरी सिस्टम है, एक या ये कह सकते हो एक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम हमारा क्या है, जैसे ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है, ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम भी हम कह सकते हैं। तो जैसे कि एक तो हमारा वो हो गया, अब उसी के पैरेलल एक और हमारा जो है ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम चलता है जिसको कि हम क्या बोलते हैं, Lymphatic System कहते हैं। पर अब बात आती है कि जब सारी चीज़ें तो ब्लड में फ्लो हो गई तो अब बचा क्या जो कि Lymphatic System में फ्लो होने वाला है, या ऐसी क्या चीज़ बच गई जो कि ब्लड लेके नहीं जा पा रहा है और जो कि क्या होगा हमारा जो लिम्फेटिक जो सिस्टम है वो उसको लेके जाएगा। तो यही चीज़ हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। जैसे जैसे क्वेश्चन आते रहेंगे तो तुमको यहाँ पे बताते रहेंगे कि क्या क्या चीज़ें इसमें होने वाली है। अब अगर जितने भी यहाँ पे एमसीक्यूज़ होने वाले हैं, अगर उनका जो है पीडीएफ चाहिए तो वो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, उसका लिंक मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कर सकते हो। और तो और अब तो यहाँ पे जितने भी जो ये हम अभी यहाँ पे क्वेश्चंस करने वाले उनका Live Test दे सकते हो और अपनी परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हो हमारी वेबसाइट www.bettermindsclasses.com पे जाके। और ऐसा ही नहीं कि सिर्फ इसी वीडियो के नहीं, हर एक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में Live Test का लिंक मिलेगा और उसके अलावा जो वीडियोज़ नहीं भी बनी हुई है उनका भी जो Live Test है वो हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो मतलब घुमा फिरा के बातें, काफ़ी सारे Live Test वहाँ पे मिल जाएंगे, तो जाओ जाके चेक करो और वहाँ पे Live Test को अटेम्प्ट करो और परफॉर्मेंस को चेक करो। तो चलो शुरू करते हैं वेबसाइट के प्रमोशन के बाद आज की हमारी वीडियो को। क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास यहाँ पे आता है कि which of the following is not a part of lymphatic system. जैसे कि मैंने बताया था कि एक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम एक और है जिसको कि हम Lymphatic System भी कहते हैं। अब यहाँ पे सिस्टम की स्पेलिंग थोड़ी सी गलत हो गई है, पता नहीं कैसे, ठीक है। तो जो Lymphatic System है वो क्या है, उन आ, कौन सा ऐसी चीज़ है इनमें से जो कि Lymphatic System का पार्ट नहीं है। तो लिम्फ कैपिलरीज नाम में ही लिम्फ आ रहा है तो ये तो Lymphatic System का पार्ट होगा। बी है लिम्फ नोड्स, तो ये भी Lymphatic System का पार्ट है। फिर सी आता है लार्ज लिम्फ वेसल, तो ये भी Lymphatic System का पार्ट है, तो पता ही लग गया यहाँ पे नाम से ही। अब ये सारी की सारी चीज़ें क्या करती हैं, क्या इनका वर्क है, ये तो मैं अभी आगे जाके क्वेश्चंस आएंगे तो हर बार के जैसे मैं आगे बताता ही हूँ वो बताऊंगा। पर यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा, जो Lymphatic System का पार्ट नहीं है वो हमारा कौन है, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जो आर्टरीज। आर्टरीज क्या था, आर्टरीज हमारा ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम या फिर जिसको हम ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम भी हम कहते हैं, तो उसका हमारा जो है वो पार्ट है क्योंकि उसमें ब्लड फ्लो करता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू के ऊपर, which one of the following are tiny tube present in the whole body. इन सब में से ऐसी क्या चीज़ है जो कि छोटी छोटी ट्यूब है, टीनी ट्यूब, छोटी छोटी ट्यूब है और जो कि हमारी पूरी की पूरी जो बॉडी होती है उसमें प्रेजेंट होती है। तो लिम्फ है, लिम्फ कैपिलरीज है, लिम्फ नोड्स है या लिम्फ वेसल है। तो देखो हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है ना कि जैसे हमारी ब्लड कैपिलरीज थी वैसे ही हमारी बॉडी में छोटी छोटी ट्यूब बनी हुई है और वो ट्यूब एक्चुअल में क्या हो रखा है ना, वो जो उन ट्यूब को हम क्या बोलते हैं, लिम्फ कैपिलरीज कहते हैं।
जैसे ब्लड कैपिलरीज थी छोटी छोटी, तो ये हमारी क्या है, लिम्फ कैपिलरीज है, ये छोटी छोटी। इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या है ये भी जैसे जैसे आगे चलेंगे मैं बताता रहूँगा कि क्वेश्चंस। अब देखो मैं अभी यहाँ पे नहीं बता सकता क्यों, आगे जो क्वेश्चन है वो उन्हीं के ऊपर बेस्ड है, तो इनको एक एक चीज़ को कनेक्ट करते हुए चलो। लिम्फ कैपिलरीज क्या है, छोटी छोटी जो ट्यूब्स हैं उनको हम क्या बोल रहे हैं, लिम्फ कैपिलरीज कह रहे हैं। एक चीज़ यहाँ पे बनाते बता देता हूँ कि लिम्फ कैपिलरीज को बन बहुत सारी लिम्फ कैपिलरीज जो एक तरीके की ट्यूब है उनको मिलकर ही हमारा क्या बनता है, लिम्फ वेसल बनेगी। वेसल क्या बताया था, वेसल बताया था ना, एक तरीके की नहर, एक तरीके का पाइप कह लो, ऐसे करके। जैसे हमारे आर्टरीज, वेन्स, ये सब क्या है, ब्लड कैपिलरीज, ये क्या है, एक तरीके की वेसल्स है। तो वैसे यहाँ पे भी क्या है, ये हमारी एक वेसल बन जाती है लिम्फ कैपिलरीज को मिला के। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लिम्फ कैपिलरीज। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर। यहाँ पे कह रहा है how lymph capillaries and blood capillaries are differentiated. मतलब अगर तुम्हारे सामने मैं लिम्फ कैपिलरी रख दूं और ब्लड कैपिलरी रख दूं, खैर पहली बात तो दिखाई नहीं देगी <laughs> ठीक है, बट लेकिन अगर मान लो हमारे सामने जो है यहाँ पे दोनों के दोनों हमारे सामने हो, तो हम कैसे उन दोनों को डिफ्रेंशिएट करेंगे, दोनों में मेरे को डिफरेंस कैसे पता लगेगा कि कौन सी क्या है कौन सी क्या है। सबसे पहली चीज़, lymph capillaries are close ended, तो इनमें से कौन सी बात जो है वो ट्रू है ये हमको बताना है। सबसे पहली बात ये बता रहे हैं कि लिम्फ कैपिलरीज जो होती है वो क्लोज एंडेड होती है क्या, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। जो लिम्फ, देखो ब्लड जो कैपिलरीज थी तुमने देखा होगा, ब्लड कैपिलरीज जो थे उनके दोनों एंड ओपन थे, एक तरफ से आर्टरीज उसमें ज्वाइन हो रही थी, आर्टरीज से ब्लड आ रहा था, और फिर बीच में ब्लड कैपिलरी थी, और उसके बाद ब्लड कैपिलरी के जो एंड था वहाँ पे क्या था, वेन्स थी वहाँ पे। तो इस तरीके से क्या था हमारा पूरा का पूरा स्ट्रक्चर था यहाँ पे। अब जो लिम्फ कैपिलरीज होती है वो कैसी होती है, हमारी क्लोज एंडेड होती है। बट अब माइंड में क्वेश्चन है, अरे क्लोज एंडेड होती है तो फिर वो जो सब्सटेंस को ट्रांसपोर्ट करना है वो कैसे करेगा भाई, वहाँ तो बंद हो रखा है। रुको जरा सब्र करो। अब आता है next point, pores of lymph capillaries are bigger in size. जो पोर्स होते हैं लिम्फ कैपिलरीज के वो क्या होते हैं, थोड़े से बड़े होते हैं साइज में। हाँ अब समझ गया, देखो तो लिम्फ कैपिलरीज में एंड जो होता है उनका वो तो क्लोज होता है, लेकिन लिम्फ कैपिलरीज के अंदर क्या होता है, पोर्स होते हैं। अब ये जो लिम्फ कैपिलरीज के अंदर जो पोर्स होते हैं ना, कोई भी चीज़ अंदर बाहर जानी होगी तो ये इस चीज़ से होगा, तो यानी कि ये भी सही बात है। फिर आता है सी हमारा, blood capillaries are open ended. ठीक है, जो ब्लड कैपिलरीज जो होती है वो ओपन एंड होती है, तो ये तो मैं पहले वाले ऑप्शन में बता दिया था जब लिम्फ कैपिलरीज के बारे में बात बताया, यानी कि ये तो तीनों ही ऑप्शन सही है यहाँ पे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। अब देखो तुमने एक चीज़ नोटिस करी होगी, जितने भी क्वेश्चंस वगैरह होते हैं मैं क्या करता हूँ, काफ़ी सारे जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें ऑल ऑफ the above और ऐसा टाइप के आंसर रखता हूँ, या बोथ ए एंड बी ऐसे करके, वो इसलिए रखे जाते हैं ज़्यादातर मैं इसलिए यहाँ पे ऐसा ऑप्शन टाइप के रखता हूँ क्योंकि ताकि सिर्फ ऐसा ना हो तुमको उस चीज़ के बारे में एक बात ना पता चले, उस चीज़ के बारे में घुमा फिरा के चारों तरीके से, घुमा फिरा के जितने भी तरीके से, मतलब अब तुम्हारे एग्जाम में इन तीन ऑप्शन में से अगर कोई एक ऑप्शन भी आए तो तुम्हें तो तुमने तो तीनों ही पढ़ लिए। इसी वजह से क्या होता है इस तरीके से यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे डाल के रखता हूँ। चलो तो ये तो हो गई थोड़ी अपनी तारीफ, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <laughs> ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर, large protein molecule present in the tissue fluid can enter lymph capillaries because, जो लार्ज प्रोटीन मॉलिक्यूल होते हैं, देखो प्रोटीन कुछ ऐसी चीज़ें होती है हमारी बॉडी में जो कि जो हमारा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम था वो जो है वो ट्रांसपोर्ट नहीं कर पा रहा था, वो उसको लेकर नहीं जा पा रहा था। क्यों नहीं लेके जा पा रहा था? क्योंकि देखो उनका जो साइज़ था वो था बड़ा और ब्लड कैपिलरीज जो थी उनका साइज़ है छोटा। अब बड़ा मॉलिक्यूल फिर ब्लड कैपिलरी में कैसे आएगा? ब्लड कोई चीज़ ऐसा सोचो, कोई पतला पाइप है और सामान आने जाना है उसके अंदर थोड़ा बड़ा, तो वो उसके अंदर ट्रेवल नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो लार्ज प्रोटीन मॉलिक्यूल है, इसीलिए जो लार्ज प्रोटीन मॉलिक्यूल या जो भी ऐसा मॉलिक्यूल जो भी साइज़ में बड़ा होता है, किसी भी चीज़ का मॉलिक्यूल है, चाहे वो आ, कोई वेस्ट प्रोडक्ट हो या कोई आ, पुराना डेड सेल हो या कोई भी चीज़ हो जो कि साइज़ में बड़ी है, जिसको कि मेरा जो ब्लड कैपिलरीज है वो ट्रैवल नहीं करवा सकती, उसको कौन ट्रैवल करवाता है? हमारा लिम्फ कैपिलरीज ट्रैवल करवाती है। तो अब क्वेश्चन पे आ जाते हैं, large protein molecule present in the tissue fluid, हमारा जो टिश्यू फ्लूइड है उसमें लार्ज प्रोटीन के जो मॉलिक्यूल हैं वो लिम्फ कैपिलरीज में एंटर कर पाती हैं। क्यों? बड़े होने के बावजूद भी एंटर कर पा रही है, क्यों? याद करो पिछला वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बताया था, पोर्स का साइज क्या होता है, बड़ा होता है। तो यहाँ पे क्या होगा हमारा जो ये वाला है कि large size of pores of lymph capillaries, जो साइज है लिम्फ कैपिलरीज का। अब देखो क्वेश्चन ऑप्शन नंबर वन भी सही है कि क्लोज एंड ऑफ लिम्फ, पर क्लोज एंड होने की वजह से लार्ज प्रोटीन मॉलिक्यूल को ट्रांसफर करवाने का कोई कोई लॉजिक नहीं है। होता है लिम्फ कैपिलरीज का क्लोज एंड, लेकिन उसका लॉजिक यहाँ पे नहीं बैठ रहा है यहाँ पे कि लार्ज प्रोटीन मॉलिक्यूल को ट्रेवल करवाने का लॉजिक नहीं है। इसीलिए करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर, हमारा यहाँ पे हो जाएगा option number D, large size of pores, pores का साइज बड़ा होता है लिम्फ कैपिलरीज में तो ईजिली ट्रेवल कर पाते हैं। अब आते हैं question number five, the lymph nodes contain special kind of cell. जो लिम्फ नोड होती है, अब ऐसा समझो लिम्फ नोड क्या चीज़ है, तो पहले क्या होता है लिम्फ कैपिलरीज के एक लिम्फ नोड भी ऐसा समझो कि जो Lymphatic System है उसी का एक पार्ट है हमारा लिम्फ नोड, बीच बीच में प्रेजेंट होता है, काफ़ी सारे लिम्फ नोड होते हैं। तो जो लिम्फ नोड है ये कह रहे हैं कि लिम्फ नोड के पास क्या होता है, एक स्पेशल तरीके का सेल होता है। अब ये कह रहे हैं वो सेल कौन सा है, वो वो कौन ऐसा सेल है जो स्पेशल काइंड का सेल है। तो देखो जो लिम्फ नोड होती है उसके पास, अब देखो मैं यहाँ पे अभी लिम्फ नोड क्यों नहीं बता रहा, अभी लिम्फ नोड का एक क्वेश्चन आने वाला है आगे, अब मैं यहाँ बता दूंगा तो उस क्वेश्चन का कोई मजा नहीं आएगा फिर उस क्वेश्चन में। तो यहाँ पे अभी जितना अभी बता रहा हूँ उतना समझो, लिम्फ नोड अभी आ जाएगा। अभी लग रहा होगा ना कि लिम्फ नोड क्या क्या बताओ बताओ बताओ, अभी लिम्फ नोड आगे आएगा, ठीक है, वहाँ पे बताऊंगा अभी डिटेल में आने वाला है क्वेश्चन। लिम्फ नोड जो होता है उनके पास क्या होता है कि स्पेशल तरीके का सेल होता है, तो बोल रहे हैं कौन सा होता है, red blood cell, plasma, platelet. ये नीचे की जो तीनों चीज़ें हैं, अगर जिसने मेरी पुरानी वीडियोस देखी होगी तो उसे याद होगा, ये तीनों चीज़ें प्रेजेंट होती है हमारे ब्लड के अंदर। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं लिम्फ की बात कर रहे हैं, तो यानी कि लिम्फ में चौथी चीज़ प्रेजेंट होगी, नीचे की बी सी डी वाला तो नहीं प्रेजेंट है, यानी कि लिम्फ के अंदर प्रेजेंट होता है लिम्फोसाइट। नाम से ही पता लग रहा है, देखो लिम्फ और लिम्फोसाइट। एक्चुअल में होता क्या है ना कि लिम्फ नोड जो वहाँ पे जहाँ पे बात कर रहे हैं वो क्या होता है, एक्चुअल में लिम्फोसाइट क्या है कि स्पेशल तरीके के वाइट ब्लड सेल है जो कि हमको क्या करते हैं, जो डिजीज़ वगैरह हमको होती है मतलब हमको उससे बचाएंगे, फाइट करेंगे, जो जर्म्स वगैरह है उनसे किल करेंगे उनको वो, ठीक है। तो इस तरीके से इम्यूनिटी एक तरीके से ये इंप्रूव कर रहा है हमारी।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। Which of the following is formed when lymph capillaries are join. ये कह रहे हैं अगर लिम्फ कैपिलरीज को ऐसे एक कैपिलरी, दो कैपिलरी, तीन कैपिलरी ऐसे हम अगर ज्वाइन कर दे बहुत सारी लिम्फ कैपिलरीज को, तो उनसे क्या बनेगा? लिम्फ बनेगा, लिम्फ नोड बनेगी, आर्टरीज बनेगी या फिर लार्ज लिम्फ वेसल बनेगी। तो लिम्फ कैपिलरीज को हम जब ज्वाइन करते हैं तो उनसे हमारा क्या बनता है? लार्ज लिम्फ वेसल, बहुत सारी लिम्फ जो वेसल होती है वो हमारी यहाँ पे बनती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है हमारा वो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, question number seven. The lymph vessel है लिम्फ ग्लैंड। जो लिम्फ वेसल्स होती है जिनके अभी मैंने बात करी कि बहुत सारी लिम्फ कैपिलरीज को मिलके क्या बन रहा है, लिम्फ वेसल बन रहा है पूरा का पूरा, ठीक है। अब ये जो लिम्फ वेसल है ना, ऐसा नहीं कि एक तरफ से शुरू और बस ऐसा, इन लिम्फ वेसल के भी पर्टिकुलर पर्टिकुलर टाइम इंटरवल के बाद क्या होता है, कुछ लिम्फ ग्लैंड्स होते हैं। अब लिम्फ ग्लैंड ऐसा समझो कोई एक चीज़ है जो जिसका कि काम क्या है, कोई पर्टिकुलर सेल या कोई पर्टिकुलर केमिकल या कुछ भी चीज़ को मतलब सिक्रीट करना, ये इसका काम है, या कुछ भी चीज़ इसके पास होती है। मतलब लिम्फ ग्लैंड क्या एक तरीके का बीच बीच में स्टॉपेज है जिसके पास कुछ होगा, मतलब अब वो अभी इसलिए नहीं बता रहे क्योंकि अभी आगे आने वाला है, तो इसलिए। तो the lymph vessel have lymph gland at interval known as, तो उन लिम्फ ग्लैंड को क्या बोलते हैं? तो अभी मैंने पिछले बार बताया था ना लिम्फ नोड, इसीलिए नहीं बता रहा था उस टाइम पे लिम्फ नोड, क्योंकि यहाँ पे वो आंसर था। तो जो लिम्फ वेसल के बीच बीच में कुछ कुछ टाइम बाद कोई चीज़ आती है जिसको कि हम लिम्फ ग्लैंड बोलते हैं, और उन लिम्फ ग्लैंड का जो नाम है वो हमारा क्या होता है यहाँ पे, उनको हम कहते हैं लिम्फ नोड्स कहते हैं, ठीक। कुछ कुछ टाइम बाद आ रहा है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट के ऊपर। Lymph nodes containing lymphocyte are involve in the lymph node जिनके के पास लिम्फोसाइट होता है, ये तो पहले भी बता चुके हैं, जो लिम्फ नोड्स होती हैं उनके पास स्पेशल तरीके का सेल होता है जिसको कि हम क्या बोलते हैं, लिम्फोसाइट बोलते हैं। अब जो लिम्फोसाइट है, ठीक है, ये कह रहे हैं कि ये क्या चीज़ में हेल्प करता है, क्लीनिंग ऑफ लिम्फ, लिम्फ को क्लीन करने में। तो बिल्कुल जो लिम्फोसाइट होते हैं वो एक स्पेशल तरीके के सेल हैं जिनका कि काम क्या है, लिम्फ जो है हमारा उसको क्लीन कर रहा है। लिम्फ क्या एक तरीके का फ्लूइड है, जैसे ब्लड एक फ्लूइड है तो वैसे लिम्फ भी एक फ्लूइड है। क्लीनिंग ऑफ ब्लड नहीं, अब देखो जब ब्लड जो है वो ट्रैवल ही नहीं कर रहा वहाँ से, तो ब्लड को क्लीन कहाँ से करेंगे फिर, है ना। ब्लड ट्रैवल भी तो करना चाहिए वहाँ से क्लीन करने के लिए, तो ब्लड तो ट्रैवल ही नहीं करता वहाँ से। सी है protecting the body from disease, body को डिजीज़ से प्रोटेक्ट करना, तो हाँ बिल्कुल सही है भाई, जब तुम क्लीन करोगे लिम्फ को, गंदगी को साफ कर रहे हो तो एक तरीके से बीमारियों से बचा रहे हो तुमको, ठीक है, तो ये भी सही है। डी आता है बोथ क्लीनिंग ऑफ ब्लड। अब एक्चुअल में हुआ क्या है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी में थोड़ा सा आंसर जो है ऑप्शन जो है वो थोड़ा सा गलत हो गया। क्या, क्या गलत हो गया, वहां पर लिखा है both cleaning of blood and protecting the body from disease, जबकि वहां पे होना था both both cleaning of lymph and protecting the body from disease, इस तरीके से, ठीक है, ये चीज़ होनी थी। तो अब यहाँ पे वही आता है हमारा कि यहाँ पे इसको सही कर लेना, और आंसर जो यहाँ पे जो लास्ट में जो पीडीएफ में जो आंसर दिया होगा वो ऑप्शन नंबर डी दिया होगा, क्योंकि ये सोच के कि वहाँ पे बोथ क्लीनिंग ऑफ लिम्फ लिखा है तो उसको करेक्ट कर लेना। सिर्फ दो ही काम करता है, ब्लड को तो क्लीन कर ही नहीं सकता, तो इसलिए वो तो फिर होगा ही नहीं। तो option number D correct answer है, बस ऑप्शन नंबर डी में ब्लड की जगह लिम्फ कर लेना, तब वो करेक्ट आंसर है।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 9 के ऊपर, lymph vessels are connected to. जो लिम्फ वेसल्स होती है वो किस चीज़ से कनेक्टेड होती है? देखो घुमा फिरा के होता क्या है ना, लिम्फ वेसल में जब लिम्फ फ्लो कर रहा है एट द एंड वो लिम्फ को जाके क्या करना पड़ेगा, हमारे ब्लड में ही मिलना पड़ेगा। तो लिम्फ वेसल जो है वो कनेक्टेड होती है किससे? लिम्फ वेसल कनेक्टेड होती है लार्ज वेन्स से। हमारी बॉडी की जो बड़ी बड़ी जो वेन्स होती है उनसे वो कनेक्टेड होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर हमारा जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा, लार्ज वेन्स। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 10 के ऊपर, लिम्फ इज आ, जो लिम्फ होता है वो हमारी क्या चीज़ है? येलो कलर का लिक्विड है, रेड कलर का लिक्विड है, या सिमिलर टू प्लाज्मा है, या लाइट येलो लिक्विड है जो कि प्लाज्मा के जैसे है। तो लिम्फ जो है वो हमारा लाइट येलो कलर का लिक्विड है जो कि कैसा है, थोड़ा बहुत सिमिलर है किसके जैसा, प्लाज्मा के जैसा। ये पढ़ा था ना हमने, प्लाज्मा का कलर भी तो इसी तरीके का होता है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के ऊपर, which of the following is not present in lymph. इन सब में से कौन सा जो है जो कि लिम्फ में प्रेजेंट नहीं होता है? लार्ज प्रोटीन मॉलिक्यूल, भाई लिम्फ है ही इसी के लिए कि लार्ज प्रोटीन मॉलिक्यूल को ट्रेवल करवाओ बढ़िया करके। डाइजेस्टेड फूड, डाइजेस्टेड जो फूड होता है जिसके बड़े बड़े मॉलिक्यूल होते हैं वो भी वहाँ पे प्रेजेंट होता है, डाइजेस्टेड फूड भी। सी है रेड ब्लड सेल। अब ये चीज़, अब देखो ब्लड की तो जहाँ बात आए वो तो होगा ही नहीं ना कभी भी लिम्फ में, तो रेड ब्लड सेल तो हो ही नहीं सकते। रेड ब्लड सेल होने के लिए ब्लड चाहिए वहाँ पे, अब ब्लड ही नहीं है जब, तो रेड ब्लड सेल जो है वो नहीं होगा वहाँ पे। लास्ट ऑप्शन है डेड सेल एंड जर्म, तो डेड सेल और जर्म्स बिल्कुल होते हैं, इन्हीं डेड सेल और जर्म्स को ही तो साफ करता है हमारा जो लिम्फोसाइट होता है, इसीलिए तो यहाँ पे जो हमारा not present बोला है कौन सा नहीं प्रेजेंट होता है, तो रेड ब्लड सेल जो है वो हमारा प्रेजेंट नहीं होते हैं वहाँ पे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 12 के ऊपर, लिम्फ फ्लोज फ्रॉम, लिम्फ जो होता है वो कहाँ से कहाँ को फ्लो करता है? हार्ट टू बॉडी टिश्यू, हमारे हार्ट से बॉडी टिश्यू, या बॉडी टिश्यूज टू हार्ट, या फिर बॉडी टिश्यू से हार्ट की तरफ, या फिर हमारे लंग्स से हार्ट की तरफ। तो हमारे जो बॉडी टिश्यूज होते हैं वहाँ से और हमारे हार्ट की तरफ को फ्लो करेगा जो हमारा लिम्फ होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 13 के ऊपर, lymph is called dash fluid. Lymph को हम डैश फ्लूइड भी कहते हैं, कौन सा फ्लूइड कहते हैं? Extra cellular, intracellular, all of the above, none of the above. तो क्योंकि जो लिम्फ है वो सेल्स के बाहर हमारे ट्रेवल कर रहा है तो इसलिए उसको हम क्या बोलते हैं, एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड। सेल के बाहर, सेल से एक्स्ट्रा में है, सेल के बाहर है वो। तो यानी कि 13 क्वेश्चन का आंसर हमारा जो करेक्ट है वो हो जाएगा option number A, extra cellular. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 के ऊपर, inside the lymph nodes lymph is clean by, जो लिम्फ नोड्स है उनके अंदर लिम्फ को क्लीन करने का काम कौन करता है? तो ये क्वेश्चन तो हम पहले भी ऑलरेडी कर चुके हैं, बस थोड़ा सा घुमा फिरा के इस क्वेश्चन को दे दिया यहाँ पे, हल्का सा थोड़ा सा घुमा फिरा के हल्का सा घुमा घुमाया फिराया है। तो लिम्फ नोड के अंदर कौन होता है भाई? लिम्फोसाइट होते हैं। तो ये किसका काम है? लिम्फोसाइट्स का ही काम है। अब तो तुम समझ गए होंगे क्लीनिंग वगैरह का काम किसका, लिम्फोसाइट का काम है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे, The clean lymph containing large protein molecule, digested fat and other food molecule is transported by lymph vessel to the large veins called. अब ये याद है अभी बताया था कुछ क्वेश्चन में पहले कि जो भी हमारा लिम्फ होता है वो एट द एंड किससे कनेक्टेड होता है, हमारी बॉडी की जो लार्ज वेन्स होती है उनसे वो कनेक्टेड होता है। तो ये कह रहे हैं कि वो जो लार्ज वेन्स होती है उन लार्ज वेन्स को क्या बोलते हैं, कौन सी वेन है वो?
क्या नाम है उस वेन्स का? वेन्स तो बहुत सारी हमारी बॉडी में, तो पल्मोनरी वेन है, सबक्लेवियन वेन है, या फिर बोथ, या फिर नन ऑफ the above. तो हमारे यहाँ पे ऑप्शन नंबर पल्मोनरी वेन तो अलग ही हो गई, वो तो वो, जो हमने ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ा था वो तो वो वाली हो गई। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा हमारा option number B subclavian vein, यानी कि ऑप्शन नंबर बी ये रहा हमारा। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 16 के ऊपर, और जो कि इसका लास्ट क्वेश्चन है। अब बात यह है, जैसे मैंने भी तुमको बताया कि एट the end जितना भी हमारा जो लिम्फ है वो लिम्फ जाके हमारा क्या होता है, वेन्स में मिलता है, ठीक है, ये बता दिया। और वेन्स भी कौन सी वेन में जाके मिलता है, सब क्लेवियन वेन के नीचे जाके मिलता है। तो सब क्लेवियन जो वेन होती है वो रन जस्ट बीनीथ द. अब ये कह रहे हैं क्वेश्चन कि जो सब क्लेवियन जो वेन होती है वो किसके जस्ट बगल में होती है, कह रहे हैं जस्ट बीनीथ द, किसके जस्ट बगल में होती है। तो अब इसका जो आंसर है वो करो कमेंट सेक्शन में, क्योंकि मैंने पूरा बता दिया कि सब क्लेवियन वेन क्या है क्या नहीं है। अब ये तुमको बताना है मेरे को कि सब क्लेवियन जो वेन है उसकी लोकेशन क्या होती है, mouth cavity, buccal cavity, collar bone या थोरेकिक कैविटी। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है उसको कमेंट करके बताओ मुझे कमेंट सेक्शन में, और सही जिसका भी आंसर होगा उसको मैं वहाँ पे हट दे दूंगा, तो आइडिया एक लग ही जाएगा कि किसका आंसर सही है। So this is the end of this video. I hope कि यहाँ पे जितने भी MCQs है वो बहुत ही अच्छे से समझ में आए होंगे और ये पूरी की पूरी जो सीरीज़ है बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे पसंद आ रही होगी। लेकिन फिर भी अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है या फिर इस जो हमारी सीरीज़ है या पूरे के पूरे ओवरऑल चैनल से रिलेटेड कोई भी अगर सजेशन है तो उसको भी नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो और Instagram पे मैसेज भी कर सकते हो। तो चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो और मज़े करते रहो।